आज हम लोग पढ़ने वाले हैं अध्याय तीन पदार्थ की प्रकृति, ठीक है? तो सबसे पहले तो यहाँ पर समझ लीजिए स्टूडेंट्स पदार्थ क्या होता है, ठीक है ना? पदार्थ। तो स्टूडेंट्स आप अपने आसपास में जो है बहुत सारी चीज़ों को देखते होंगे अपने आसपास में, है ना? जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पर उदाहरण समझ लेते हैं, जैसे कि आप कपड़ा देखते हैं या फिर पत्थर है, हवा है, कुर्सी, टेबल, या फिर अपने आसपास में आप बहुत सारी चीज़ों को देखते हैं, चाहे वो जो है वाहन हो, है ना? जैसे मोटरसाइकिल है, या फिर जो है बाल्टी देखते हैं, प्लास्टिक का बाल्टी हो, या फिर जो है बहुत सारी चीज़ें हैं, या फिर है ना दरवाज़ा है, ये सब बहुत सारी चीज़ें अपने आप अपने आप अपने आसपास में देखते हैं। तो देखते हैं स्टूडेंट्स, तो उसमें से क्या होता है स्टूडेंट, कुछ चीज़ें क्या होती है जो प्रकृति द्वारा हमको स्वतः ही मिलती है, है ना, और कुछ चीज़ें क्या होती है जिनको हम जो है बनाते हैं, जो मनुष्य जो है क्या करते हैं उनको बनाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। तो ये जितनी भी जो भी चीज़ें हमको प्राप्त होती है वो किसी न किसी पदार्थ से क्या होती है स्टूडेंट्स, बनी होती है, ठीक है ना। समझ में आया? तो जितने भी जो जितनी भी जो वस्तुएँ हमको प्राप्त होती है हमारे आसपास में दिखाई देती है, वो सब क्या होती है स्टूडेंट्स, ये सभी जो है किसी न किसी पदार्थ से बनी होती है। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आया? तो चलिए देखते हैं कि विभिन्न वस्तुएँ किन से बनी हैं, ठीक है ना। तो जितनी भी वस्तुएँ जो होती है वो किन से बनती है देखते हैं, चलिए समझते हैं, ठीक है। तो तो स्टूडेंट्स जो कुछ जो पदार्थ होते हैं जो क्या होते हैं स्टूडेंट्स, पहले जो है से ही जो हमको जो है प्रकृति से प्राप्त होती है। जैसे कि हम बात करते हैं जैसे कि लोहा है, है ना, क्या है, लोहा है, पत्थर है, ओके, लोहा है, पत्थर है, इसके अलावा जो है और बहुत सारी चीज़ें हैं, ठीक है, जैसे कि लकड़ी है, ठीक है ना, समझ में आ रहा है ना स्टूडेंट्स। ओके, तो ये सब क्या है स्टूडेंट्स, ये जो है सब जो है पदार्थ हैं। क्या है स्टूडेंट्स, ये सब जो है पदार्थ है, और इनसे जो है हम क्या करते हैं, कई प्रकार की चीज़ें बनाते हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। आप अपने आसपास में देखते होंगे जैसे कि लोहा से आपका जो है खिड़की है, दरवाज़ा है, इसके अलावा और बहुत सारी चीज़ें जो है बनी होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। ओके, समझ में आया यहाँ तक? तो ये जो ये जो कई कई वस्तुएं हैं वो जो बनती है तो ज़रूरी नहीं है वो केवल एक ही प्रकार के पदार्थ से बने। जैसे कि हम लोग देखते हैं लोहा है ना, तो लोहा से खिड़की बन रही है और कई कई सारी चीज़ें बनती है, दरवाज़ा है, मोटरसाइकिल में भी यूज होता है, ठीक है ना। तो होता क्या है स्टूडेंट्स, कई कई वस्तुएं जो होती है एक से अधिक पदार्थों से भी बनी होती है, ठीक है। ये सेम वैसा ही वैसा ही है जैसे कि हम घर की बात करते हैं। जब घर बनाते हैं तो घर में जैसे सीमेंट है, है ना, घर की किन किन चीज़ों से मिल करके बनता है, सीमेंट है, रेत है, है ना, ईंट है और लोहे हैं, लोहा है, है ना। तो ऐसा हमको जो है घर बनाने के लिए जो जो है कई कई प्रकार के जो है पदार्थों की आवश्यकता होती है, है ना, उनसे क्या बनता है, घर बनता है। ठीक उसी प्रकार से कई वस्तुएं जो होती है क्या होती है, एक से अधिक पदार्थों से बनती हो बनती है, और कुछ वस्तुएं जो होती है क्या होती है, केवल एक केवल एक ही प्रकार के पदार्थों से क्या होती है स्टूडेंट्स, बनी होती है। समझ में आया? तो कोई भी वस्तु जो है जिन चीज़ों से मिलकर, जिन चीज़ों से मिलकर बनती है वही क्या है स्टूडेंट्स, पदार्थ है, ठीक है। क्या है? पदार्थ है। हर वस्तु जो है किसी न किसी पदार्थ से बनी होती है, ठीक है स्टूडेंट्स। समझ में आया पदार्थ क्या है। उसके बाद जो है हम जो है यहाँ पर जो है नीचे में कुछ जो है स्टूडेंट्स यहाँ पर हम देखेंगे कुछ वस्तु का नाम दिया हुआ है, ठीक है, और उसके उनके निर्माण में जो है कौन-कौन से पदार्थ जो है उपयोग हुआ है हम लोग देखते हैं, समझते हैं, ठीक है। जैसे सोडा वाटर है, सोडा वाटर जैसे कि हम जो है दुकान में मिलता है सोडा वाटर, है ना, कोल्ड ड्रिंक जो मिलता है ना, जैसे कि आप अपने आसपास में देखते हैं कोल्ड ड्रिंक जो मिलता है वैसे ही सोडा वाटर होता है, तो दुकान में मिलता है। तो वो जो सोडा वाटर होता है स्टूडेंट्स, वो जो है तीन चार प्रकार के जो है पदार्थों से मिलकर के जो है बनी होती है। जैसे कि एक है नमक है, शक्कर है, पानी है और कार्बन डाइऑक्साइड है। तो इन सब चीज़ों के जो है मिलने से क्या बनता है स्टूडेंट, सोडा वाटर। तो सोडा वाटर जो है तीन तीन चार प्रकार की चीज़ों से मिलकर के बनी होती है। उसके बाद हम बात करते हैं स्टूडेंट्स दूसरा जो है जैसे पेन है, तो पेन आप लोग देखे होंगे, पेन जो है स्टूडेंट्स प्लास्टिक से बनती है, प्लास्टिक धातु है और इसके अलावा जो है स्याही है। तो इस प्रकार से हम लोग देखें स्टूडेंट्स तो क्या होता है स्टूडेंट्स, तीन प्रकार की चीज़ों से ये जो पेन जो होती है वो बनी होती है, ठीक है ना। तो इसी प्रकार से और जो जो है यहाँ पर जो है और कई चीज़ें दी हुई है, जैसे बस्ता है, पुस्तक है, हवा है, ये सब आप क्या कर लेंगे स्टूडेंट्स, भर लेंगे, है ना। कि बस्ता जो है आप किन किन चीज़ों से मिलकर के बनी होती है, बस्ता में क्या क्या चीज़ें होती है वो आप क्या करोगे यहाँ पर भर सकते हो, है ना। आपका होमवर्क है, पुस्तक जो है क्या कैसे किससे बनी होती है, ये सब आप क्या करोगे भरोगे, यहाँ पर आपका होमवर्क है, ठीक है स्टूडेंट्स। उसके बाद जो है आगे समझते हैं, है ना। इसके बाद हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, अवस्था के रूप में देखेंगे। जो अभी जो यहाँ पर जो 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 चीज़ें आप देखे हैं, ये जो जो जितनी भी जो वस्तुएं हैं, ठीक है ना, इनके निर्माण में लगने वाले जितने भी पदार्थ हैं उनकी अवस्था क्या थी, ठीक है। तो हम लोग देखते हैं यहाँ पर जो है कौन, यहाँ पर हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स, यहाँ पर हम वर्गीकृत करेंगे। तो कौन सा जो है ठोस है, कौन सा, जैसे कि नमक की बात करते हैं तो नमक हम पहला जो बात करते हैं तो नमक की बात करते हैं। तो नमक क्या होता है, ठोस होता है, देखे हैं ना छू करके आप नमक को। और इसके अलावा जो है जल जो होता है स्टूडेंट्स क्या होता है, द्रव के रूप में होता है, बह, है ना, जो बह भी सकता है, है ना, जल जो होता है द्रव के रूप में होता है। उसके बाद जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस है ना, कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है, कार्बन डाइऑक्साइड किस रूप में रहता है, कार्बन डाइऑक्साइड जो है स्टूडेंट्स ये जो है गैस के रूप में रहता है। तो इस प्रकार से आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, जो ऊपर जो सारणी अभी जो होमवर्क दिया हूँ उसमें से क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको जो है जितनी भी जो चीज़ें आप जो है सारणी में भरेंगे उसको यहाँ पर क्या करेंगे आप जो है अलग अलग इसको जो है यहाँ पर क्या करेंगे स्टूडेंट्स, वर्गीकृत करेंगे कि कौन सा जो वस्तु जो है, कौन सा पदार्थ जो है उसमें से ठोस है, कौन सा द्रव है और कौन सा गैस है, ठीक है ना स्टूडेंट्स। ओके, समझ में आया? तो ऐसा आप भर लेंगे, ये भी आपका क्या है स्टूडेंट्स, होमवर्क है। ओके, उसके बाद हम जो है स्टूडेंट्स पदार्थ किस प्रकार समान है, अगला जो अगला जो हमारा टॉपिक है, पदार्थ किस प्रकार से समान है, है ना, ये यहाँ पर हम क्या करेंगे, देखेंगे कि किस पदार्थ को हम क्या कर सकते हैं, कौन सा जो, कौन सा पदार्थ जो है ठोस है, कौन सा द्रव है और कौन सा गैस है, और हम किस पदार्थ को देख सकते हैं या फिर स्पर्श कर सकते हैं या फिर महसूस करते हैं, ये सब हम क्या करेंगे स्टूडेंट्स यहाँ पर देखेंगे, समझेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स। तो यहाँ पर हम जो है, यहाँ पर कुछ सारणी दी हुई है, तो सारणी को हम समझते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिया है पहला जो है हवा है, क्या है स्टूडेंट्स, हवा। तो हवा की अगर हम बात करते हैं, है ना, हवा की बात करते हैं तो क्या अब हम जो है हवा को देख सकते हैं? क्या हम हवा को देख सकते हैं? क्या हवा को हम नहीं देख सकते स्टूडेंट्स, ओके। क्या हम हवा को स्पर्श कर सकते हैं? क्या हवा को हम जो है स्पर्श नहीं कर सकते, छू नहीं सकते, ओके, समझ में आ रहा है। क्या हम जो है हवा को महसूस कर सकते हैं? तो हाँ, हम हवा को क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, महसूस कर सकते हैं। ऐसे ही आपको क्या करना है, हाँ या नहीं में यहाँ पर जवाब देना है। जैसे एक पत्थर है, ठीक है, तो पत्थर को क्या हम देख सकते हैं क्या? हाँ, तो पत्थर को हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, देख सकते हैं, ठीक है। क्या हम पानी को देख सकते हैं क्या? हाँ, तो पानी को हम देख सकते हैं। इसके अलावा जो है क्या हम हवा पत्थर को को छू सकते हैं, स्पर्श कर सकते हैं क्या? तो हाँ, तो पत्थर को हम क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से पानी को भी हम क्या कर सकते हैं, छू सकते हैं, ठीक है, स्पर्श कर सकते हैं। उसके बाद क्या हम पत्थर को महसूस कर सकते हैं? तो हाँ, हम पत्थर को महसूस कर सकते हैं, है ना, छू करके। और पानी को भी क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, हम जो है इसको भी महसूस कर सकते हैं। तो इस प्रकार से अगर हम देखें तो इनमें जो है अगर समान गुण हम लोग देखें तो तीनों पदार्थ में जो है जो महसूस करने वाला जो है वो तीनों में है, लेकिन जो है हम हवा को जो है देख भी नहीं सकते और नहीं स्पर्श कर सकते। हाँ, किंतु जो पत्थर है और पानी है उनको हम क्या कर सकते हैं स्टूडेंट्स, हम देख भी सकते हैं और छू भी सकते हैं, क्योंकि दोनों क्या है, एक जो है पत्थर जो है ठोस है और एक जो है जो है पानी क्या है स्टूडेंट्स यहाँ पर द्रव है। ओके, समझ में आया? तो इस प्रकार से आप इसको क्या कर सकते हो स्टूडेंट्स, आप इसको भर सकते हो। ओके, समझ पा रहे हो? समझ में आ रहा है ना? जो हवा जो होता है इस प्रकार से हम अगर हम देखते हैं तो जो जो जितनी भी जो वस्तुएं हैं, जैसे ठोस जो भी वस्तुएं हैं ना, जैसे कि पत्थर की बात करते हैं, पत्थर जो है ठोस होता है, तो पत्थर जो होता है वो ठोस होता है, तो उसको हम छू भी सकते हैं, देख भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं, ठीक है ना। और द्रव को भी हम क्या कर सकते हैं, देख भी सकते हैं, पानी को हम देख सकते हैं ना, पानी तो एक द्रव है, तो हम पानी द्रव को भी हम देख सकते हैं, जैसे कि उदाहरण के रूप में पानी, तो द्रव को हम देख भी सकते हैं, छू भी सकते हैं और महसूस भी कर सकते हैं। लेकिन जो हवा जो होता है स्टूडेंट्स, ठीक है, उसको हम देख भी नहीं सकते, हवा को हम देख पाते हैं क्या? नहीं देख पाते। इसके अलावा जो है उनको हम छू भी नहीं सकते, स्पर्श नहीं कर सकते। केवल और केवल स्टूडेंट जब हवा बहती है तो हम महसूस कर पाते हैं, है ना। समझ में आ रहा है? ओके, समझ में आया। उसके बाद हम लोग यहाँ पर देखेंगे स्टूडेंट, समझेंगे क्या जो ठोस द्रव व गैस जो है उनका आकार क्या निश्चित होता है, ठीक है। इस कहने का मतलब क्या है? कहने का मतलब ये है अगर कोई चीज़ जो है ठोस है तो क्या उनका आकार एकदम जो है फिक्स रहता है?
निश्चित रहता है या फिर निश्चित नहीं होता? चलिए समझते हैं आगे। अभी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा होगा तो आगे समझिए, है ना। तो इसके लिए हम एक क्या करते हैं स्टूडेंट्स, एक क्रियाकलाप करते हैं। जैसे कि जैसे कि हम बात करते हैं पानी का, ठीक है ना, पानी की बात करते हैं। तो पानी को क्या कर दीजिए आप जो है अलग अलग ऐसा जो है क्या कर दीजिए, बर्तन ले लीजिए, गिलास ले लीजिए, ऐसा कांच का हो या फिर जिस जिस भी चीज़ का हो, है ना। तो जैसे ही हम क्या करते हैं स्टूडेंट्स, पानी को इसमें डालते हैं। तो जैसे ही पानी को भरते हैं, देखिए यहाँ पर इनका आकार, पानी का आकार कैसा हो गया, ये जो है पानी का जो आकार जो है यहाँ पर अलग हो गया, हो गया दिखाई दे रहा है। यहाँ पर जो है ऐसा हो गया पानी का आकार। अब यहाँ पर दूसरे गिलास में देखते हैं पानी का आकार कैसा हो गया स्टूडेंट्स, ऐसा। तीसरे में जो है पानी का आकार ऐसा हो गया, और चौथे में जो है पानी का आकार जो है ऐसा, और पांचवें में जो है पानी का आकार कैसा हो गया स्टूडेंट्स, ऐसा। तो इस प्रकार से देखें। उसके बाद हम अंतिम में क्या करते हैं, जो पानी जो है उसको अगर हम किसी टेबल पर क्या कर देते हैं स्टूडेंट्स, पानी को टेबल पर गिरा देते हैं, ठीक है ना, टेबल पर गिरा देते हैं इस किसी भी बर्तन में, है ना, भरने के बाद उसको टेबल में गिरा देते हैं, तो पानी जो है क्या होने लगती है, बहने लगती है। इससे हमको क्या पता चलता है स्टूडेंट्स, जो द्रव जो है, है ना, द्रव, तो द्रव का जो आकार जो है निश्चित नहीं है स्टूडेंट्स, क्या नहीं है, निश्चित नहीं है द्रव का आकार, क्योंकि उसको जिस बर्तन में आप डालो, जिस आकार में, तो उसी आकार में क्या हो जाती है, ढल जाती है। तो इससे हमको पता चलता है जो द्रव जो होता है उनका आकार जो है निश्चित निश्चित नहीं होता है, ठीक है ना, समझ में आया। लेकिन जो ठोस जो है, ठोस, जैसे कि पत्थर की हम बात करते हैं, पत्थर क्या, किस चीज़ की बात करते हैं हम, पत्थर। तो पत्थर मान लीजिए ऐसा है, तो पत्थर ऐसा ही रहेगा, ये, ये जो है स्थायी रूप से जो है ऐसा ही स्थिर रहेगा। क्यों रहेगा स्थिर? क्योंकि पत्थर का जो है एक ठोस है, और ठोस का जो है आकार जो है क्या होता है स्टूडेंट्स, निश्चित होता है। आप किसी भी पत्थर को देखेंगे तो पत्थर को ऐसा नहीं है कि आप जो है जैसे ही उसको छू करके ऐसा चपटा कर दिए या फिर इसको जो है ऐसा, है ना, कहीं पर भी ऐसा जो है फैला दिए, मतलब फैला दिए कहने का मतलब क्या है, ऐसा बहा दिए या फिर ऐसा कुछ भी कर लिए, ऐसा नहीं होता है ना। जो पत्थर जो होता है एकदम उनका आकार जो है निश्चित रहता है, है ना, एक स्थायी रूप में निश्चित रहता है। समझ में आ रहा है? इससे हमको क्या पता चलता है, जितनी भी जो वस्तुएँ होती है, जो जितने भी जो पदार्थ होते हैं ठोस होते हैं, उनका उनका आकार जो है क्या होता है स्टूडेंट्स, वो जो है उनका आकार जो है निश्चित होता है। ओके, समझ में आया। उसके बाद हम स्टूडेंट्स यहाँ ये हो गया द्रव हो गया और ठोस भी हो गया। अब हम बात करते हैं गैसों की बात करते हैं, किसकी किसकी बात करते हैं स्टूडेंट्स, गैसों की बात करते हैं, ठीक है ना। तो गैस जित, जितने भी जो गैस जो होते हैं, ठीक है ना, तो गैस भी क्या होते हैं स्टूडेंट, उनका भी आकार जो है निश्चित नहीं होता, ठीक है ना। वो भी क्या करते हैं, जैसे कभी पानी की बात कर रहे थे हम लोग, द्रव की बात कर रहे थे, जिनको अलग अलग बर्तन में क्या करते हैं, भरते हैं, तो अलग अलग बर्तन में भरते हैं तो उनका आकार जो है बदलते जाता है, ठीक है ना। उसके बाद जब पानी को हम क्या कर देते हैं, बहा देते हैं टेबल के ऊपर में, तो वो जो है बहने लगती है, उनका आकार जो है मतलब हर क्षण क्या हो रहा है, अलग अलग बर्तन, मतलब वो जो है जिस बर्तन में हम जो है जिस आकार में हम ढालना चाहते हैं पानी उसी आकार में क्या हो जाती है, बदल जाती है। तो उनका एक निश्चित आकार नहीं है द्रव का, है ना।
लेकिन हम यहाँ पर जो है गैस की बात करते हैं, गैस गैस का भी क्या है स्टूडेंट्स, वो भी जो है ऐसा ही है, ठीक है ना। गैस जितनी भी जो गैसें होती है उनका भी आकार जो है निश्चित नहीं होता। गैसें जो है क्या होती है, उनका आकार जो है निश्चित नहीं होता। उनको हम जिस साइज़ में, जिस बर्तन में या फिर जिस आकार में हम डालते हैं तो उसी आकार में क्या हो जाती है स्टूडेंट्स, वो जो है ढल जाती है। समझ में आया? तो यहाँ पर हम तीन चीज़ें देख लिए कि जो ठोस जो होता है उनका आकार निश्चित होता है, द्रव का आकार निश्चित नहीं होता, और इसके अलावा जो है जो गैसें जो होती है तो गैस का भी जो है, गैसों की भी जो आकार जो होती है वो जो है निश्चित नहीं होती, अनिश्चित होती है। ओके, समझ में आया? उसके बाद हम बात करते हैं स्टूडेंट्स यहाँ पर जो है क्या ठोस द्रव एवं गैस स्थान घेरते हैं? स्थान घेरते हैं कि क्या मतलब? जैसे कि हम बात करते हैं, आप क्या कर, करिए, आपका एक बैग है, ठीक है, तो एक बैग है, अब आप एक बैग है, ठीक है ना, इस बैग में आप क्या कर दीजिए, शुरू में तो खाली होगा बैग, अब इसमें आप अपना बुक रख दिए, ठीक है, पेन भी रख दिए, फिर उसके बाद क्या कर दिए स्टूडेंट्स, उसके बाद जो है यहाँ पर आप जो है अपना टिफिन बॉक्स भी रख दिए। तो अब देखेंगे तो आपका क्या हो चुका है, आपका बैग जो है फुल हो चुका है। मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि आप जितना भी यहाँ पर बुक रखे हैं या फिर टिफिन रखे हैं वो क्या कर लिए, वो स्थान घेर लिए, इस कारण से ये खाली नहीं है, पूरा फुल हो गया। समझ में आया ना? तो यही है कि क्या ठोस द्रव एवं गैस स्थान घेरते हैं। तो यहाँ पर आपको है ना, हम लोग समझते हैं कि क्या ठोस जितनी भी जो जितने भी जो पदार्थ हैं, ठोस हैं या फिर द्रव हैं या फिर गैस हैं, वो स्थान घेरते हैं कि नहीं घेरते। तो चलिए हम लोग समझते हैं। तो यहाँ पर जैसे सबसे पहला जो उदाहरण है, यदि हम अपने जो है किताब की जो बस्ते होती है उन्हीं की बात करते हैं, आपके ही अनुसार हम लोग उदाहरण लेते हैं तो समझते हैं। तो आपका जो बस्ता जो होगा वहाँ वहाँ पर अगर आप बुक रख देते हैं या फिर बुक है, टिफिन डब्बा है, है ना, और जो पेन है, जितने भी जो है आप, आपका जो भी सामग्री है उसको आप क्या कर देते हैं, रख देते हैं स्टूडेंट्स। तो क्या होने लगता है, इसमें जो है ये जो है स्थान घेरती है, इस कारण से आपका बस्ता जो होता है क्या होता है, वो जो है पूरी तरीके से क्या हो जाता है, भर जाता है और दूसरी वस्तु को हम और नहीं रख सकते, ठीक है। इससे हमको पता चलता है कि जो ठोस है, है ना, ठोस है क्या करते हैं, स्थान घेरते हैं। ओके, समझ में आ रहा है ना। इसके अलावा जो है यदि हम जो है क्या करते हैं, पानी मतलब द्रव की बात करते हैं, तो ये तो यहाँ पर समझ गए कि ठोस जो है स्थान घेरते हैं। यदि हम जो है किसकी बात करते हैं, द्रव की बात करते हैं, तो अगर हम द्रव की बात करते हैं स्टूडेंट्स, तो द्रव भी क्या होता है, वो जो है स्थान घेरता है। कैसे स्थान घेरता है स्टूडेंट्स, जैसे कि मान लीजिए कि एक बाल्टी ले लीजिए और इस बाल्टी में हम क्या कर दिए हैं, पानी भर दिए हैं। अब इस इस बाल्टी में अगर हम पानी भर दिए हैं तो पानी पूरा फुल पानी भर दिए हैं इसमें, है ना। तो ऊपर से अगर इसमें हम और पानी डालते हैं स्टूडेंट्स, तो इसमें रुकना चाहिए। अगर ये जो है पानी जो है स्थान नहीं घेरते, अगर ये द्रव है और द्रव स्थान नहीं घेरते, तो यहाँ पर जो और पानी डाल रहे हैं या फिर कोई भी वस्तु अगर हम इसमें रख रहे हैं, इसके इसमें डाल रहे हैं, तो वो जो है इसमें से पानी जो है जो है गिरना नहीं चाहिए, है ना, क्योंकि अगर द्रव जो है स्थान नहीं घेरते हैं तो तो लेकिन क्या होता है स्टूडेंट्स, द्रव द्रव जो है स्थान घेरते हैं। इसी कारण से जैसे ही जो है अगर पानी इसमें फुल भरा है और इसमें आप किसी भी चीज़ को डालते हैं या फिर पानी को ही डालते हैं, द्रव को ही डालते हैं, तो क्या होने लगता है, इसमें से जो द्रव जो है एक्स्ट्रा जो द्रव रहता है नीचे गिरने लगता है। क्यों गिरने लगता है? क्योंकि ये द्रव क्या करते हैं, स्थान घेरते हैं। ओके, समझ में आया। इसके बाद हम गैस की बात करते हैं। तो गैस की बात करते हैं तो हम लोग यहाँ पर जो है इसके लिए क्रियाकलाप करेंगे स्टूडेंट्स और जानने का प्रयास करेंगे क्या जो गैस जो होती है, गैसें जो होती है वो क्या स्थान घेरती है। तो चलिए समझते हैं स्टूडेंट्स, क्या जो जो गैसें जो होती है वो स्थान घेरती है कि नहीं घेरती। इसके लिए हमको क्या करना होगा स्टूडेंट्स, हमको जो है सबसे पहले जो है हमको जो है गहरा बर्तन या बाल्टी की आवश्यकता होगी, जैसा ये चित्र में आपको दिखाई दे रहा होगा ये वाला बड़ा सा, ठीक है। और एक प्लास्टिक का, प्लास्टिक या कांच की एक बोतल चाहिए चाहिए होगा, है ना। जैसे कि ये दिख रहा है, ये प्लास्टिक या कांच की जो है वो क्या है, एक बोतल है, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स आपको जो है रबर की नली और पानी की आवश्यकता होगी। ये जो रबर की नली है ऐसा ये दिखाई दे रही है ना, ऐसा ये रबर की नली है और हमको पानी की आवश्यकता होगी, ठीक है स्टूडेंट्स। अब आपको करना क्या है, अब हम यहाँ पर ये करेंगे स्टूडेंट्स, क्या करेंगे चलिए समझते हैं। सबसे पहले क्या करिए, ये जो बड़ा सा जो बाल्टी है, ये वाला बाल्टी, इसको क्या कर दीजिए स्टूडेंट्स, आप पानी से भर दीजिए, ठीक है। पानी से भरने के बाद जैसे कि इसमें चित्र में दिख रहा है, पानी से भर दीजिए। पानी से भरने के बाद क्या करिए, ये जो छोटा सा जो बोतल है, ठीक है, इस बोतल में क्या करिए स्टूडेंट्स, आप जो है इसमें जो है इसको जो है पानी भर दीजिए। छोटे से बोतल में क्या कर दीजिए, पानी भर दीजिए। पानी भरने के बाद क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको जो है इसमें जो है डुबा देना है। ये जो बड़ा सा जो बाल्टी जो है इसमें डुबा देना है और डुबाने के बाद इसको उल्टा कर देना है। उल्टा करने के बाद जैसा आपको चित्र में दिख रहा होगा ऐसा, उसके बाद आपको क्या करना है स्टूडेंट्स, थोड़ा सा उठाना है, केवल जो इसका जो ये वाला जो सीरा है, है ना, ये वाला जो सीरा है वही बस क्या हो डूबा रहे, बाकी जो क्षेत्र जो है वो जो है डिब्बा का जो है ऊपर रहे पानी से, ठीक है। अब यहाँ से आपको क्या करना है, ये पाइप लगाना है, जैसे कि ये पाइप दिख रहा है ना, पाइप लगाना है। और पाइप लगाने के बाद क्या करना है स्टूडेंट्स, आपको जो है मुंह से जो है इसमें जो है हवा को फूकना है, हवा देना है। तो जैसे ही आप हवा देंगे तो क्या होने लगेगा स्टूडेंट्स, ये जो छोटा बॉटल होगा यहाँ से जो है, है ना, ये जो पहले शुरू शुरू में देखिए इसमें जो है शुरू में जो है पानी भरा हुआ है, पूरा कंप्लीट पानी भरा हुआ है ना, छोटे जो छोटा डिब्बा है उसमें, छोटा जो बोतल है उसमें। लेकिन जैसे ही आप क्या करते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ से जो है मुंह से जो है आप फूकते हैं, हवा देते हैं, तो लगातार क्या होने लगती है, उस ये जो पानी है इसमें बुलबुला आने लगती है। और बुलबुला आने के बाद क्या होने लगता है स्टूडेंट्स, हवा जो है, हवा के कारण से क्या होने लगता है, हवा इसमें भरते जाता है और जो पानी जो है नीचे गिरने लगती है और नीचे का जो पानी जो है उसका तल जो है बढ़ने लगता है। तो इस तो यहाँ पर हम लोग देखते हैं स्टूडेंट्स, ये जो छोटा जो बोतल था, है ना, छोटा सा जो बोतल था, उस छोटे से बोतल से जो है उसमें से पानी जो आखिर नीचे क्यों आई, ठीक है ना। और नीचे आने के बाद ये जो बड़ा सा जो ये जो बाल्टी था उसमें का पानी का स्तर जो है इसमें बढ़ा क्यों, है ना, तो कुछ ना कुछ कारण होगा। तो क्यों इसलिए बढ़ा स्टूडेंट्स, क्योंकि जैसे ही हम हवा हवा देते हैं तो हवा पाइप के माध्यम से जैसे ही पहुंचती है इस डिब्बे में, बोतल में, तो हवा जो है क्या होने लगती है स्टूडेंट्स, एकत्रित होने लगती है और हवा जो है स्थान घेरती है। और स्थान घेरने के कारण जैसे जैसे हवा की मात्रा बढ़ती जाती है तो ये पानी जो है ऑटोमेटिक क्या होने लगता है स्टूडेंट, नीचे की ओर खाली होने लगती है, क्योंकि जो है इन पानी का स्थान कौन ले लेता है, हवा ले लेता है, स्थान घेरने लगता है हवा, और इस कारण से पानी जो है नीचे गिरने लगती है। समझ में आया स्टूडेंट्स, और हवा इसमें भरने लगता है। तो इससे हमको क्या पता चलता है स्टूडेंट्स, इससे हमको पता चलता है कि जो जो हवा जो होती है वो क्या करती है स्टूडेंट्स, जो मतलब हवा मतलब कहने का मतलब गैसें हैं ना, गैस, हवा जो है गैसों का मिश्रण ही है ना, मिला हुआ है। हवा में जो है कई प्रकार की गैसें जो है मिश्रित है, मिली हुई है। तो इससे हमको पता चलता है स्टूडेंट्स, जो गैसें जो होती है वो क्या करती है, स्थान घेरती है। समझ में आया? तो हम अभी तक क्या जान गए कि जो ठोस जो होती है, ठोस, ठीक है ना, ठोस भी स्थान घेरती है। इसके अलावा जो है द्रव जो होता है, द्रव, द्रव भी क्या करती है, स्थान घेरती है। और जो गैसें जो होती है स्टूडेंट्स, गैस जो होती है वो भी क्या करती है, स्थान घेरती है। ओके स्टूडेंट्स, समझ में आया यहाँ तक? तो हम जो है यहाँ से समझ गए। उसके बाद जो है हम क्या देख सकते हैं स्टूडेंट्स, यहाँ पर क्या ठोस, द्रव एवं गैसों में भार होता है, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आज के लिए बस इतना ही। जब नेक्स्ट जो है हम लोग पढ़ेंगे तब जो है नेक्स्ट डे हम जब पढ़ेंगे तो, तो क्या ठोस, द्रव एवं गैसों में भार होता है इसको हम समझेंगे, ठीक है स्टूडेंट्स।